आपको इस वीडियो में आपको आपको आज इस वीडियो में दिखाऊंगा उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा तो आप वहां पर जाकर उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं तो यह आजकल एप्स फाइंड करना भी काफी मुश्किल हो गया है अगर आपको इप्स पसंद आए तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें भाई को सपोर्ट मिलेगी तो वीडियो स्टार्ट करते है तो आज का हमारा फर्स्ट एप है इजी स्क्रोल जैसे ही आप इस एप को करेंगे तो आपको एक स्क्रीन पर डबल साइडिड एरो शो होगी और जैसे ही आप इस पर स्वाइप करेंगे तो आपका पेज अपसाइड को स्क्रोल होना स्टार्ट कर देगा और स्क्रोलिंग को स्टॉप करने के लिए जस्ट आपको इन एरो पर टैप कर देना है और स् आपका page automatically scroll होता जाएगा और अगर आप इस option से right side को swipe करेंगे तो आप देख सकते हैं कि arrows की direction change हो गई है तो अब अगर आप इस पे swipe करेंगे तो जिस side को arrows की direction है उसी side को page move करना start कर देगा और अगर आप इसे hide करना जाते हैं तो उसके opposite side को swipe करें और यह option आपकी screen से hide हो जाएगा और अगर आप scrolling speed को change करना चाते हैं वो सब कुछ आपको app की settings में मिल जाएगा जहां पर जाकर आप इसकी scrolling speed को change कर सकते हैं तो next step है enroll.me तो basically यह app आपकी emails को arrange करने के लिए जैसे कि हम सब लोगों को ही spamming mails आती रहती हैं तो अगर आप उन spamming emails को unsubscribe करना चाते हैं तो आपको बार बार उनके unsubscribe option पर tap करना पड़ता है and then उनका एक page open होता है तब आपको फिर okay करना पड़ता है and then आप उन services से unsubscribe हो जाते हैं लेकिन अगर आप enroll.me app को use करेंगे तो जस्त आपको एक left swipe करना होगा और आप उन email से unsubscribe हो जाएंगे और यह ऐसे work करता है कि अगर आप उन email से unsubscribe नहीं होगे तो जो भी emails आपने unsubscribe के लिए choose कि हैं यह सभी emails को trash folder में डाल देगा और आपको कभी भी उस email से आने वाली कोई भी emails शो नहीं होगे तो यही इसका best feature है और अगर आप right side को swipe करेंगे तो उन services की सारी emails आपको आती रहेंगी और अगर आप roll up option यूज़ करते हैं यानि कि अगर आप swipe up करते हैं तब आपको वो सभी emails आपको एक अलग section में roll up section में show हो जाएंगी तो जैसे जो emails आपको important लगती हैं और आप daily read करते हैं तो आप उनको roll up कर सकते हैं और आप अपनी roll up services को read करने के लिए time भी set कर सकते हैं कि आपको morning में read करनी है, evening में read करनी है या night में read करनी है तो आप उसको set कर दे और roll up section में आपको आपको आपकी important emails show हो जाएंगी and then अगर आपसे गभी गलती से mistake हो जाती है तो आप उनको edit करना चाते हैं तो top पर आपको एक pencil का option दियागा आप pencil option पर tap करें और यहां पर जाकर अगर आप किसी services को दुबारा subscribe करना चाते हैं तो आप उनने दुबारा subscribe कर सकते हैं अगर उसको roll up करना चाते हैं तो आप उसे roll up कर दे या फिर किसी subscribe services को unsubscribe करना चाते हैं तो आप वह भी choose कर सकते हैं तो basically आप बहुत ही simple way में अपने spam emails को unsubscribe कर सकते हैं तो next step है one tap glitch तो यह app उन लोगों के लिए है जो अपनी images को glitch effect देना चाते हैं glitch effect देना बहुत easy नहीं होता लेकिन one tap glitch app की help से आप easily अपने images को glitch effect दे सकते हैं तो इस app में आपको दो option मिलते हैं एक तो camera से अभी आप image click कर सकते हैं या फिर अपनी gallery में से किसी भी image को select कर सकते हैं तो जो भी आप image select कर लेंगे image select करने के बाद आपको यहां पर कुछ default presets दी गई है glitch effect के लिए तो आप इन्हें choose कर सकते हैं कुछ free है और कुछ को इनलोग करने के लिए आपको एक video को watch करना होगा तो वह भी बड़ी बात नहीं है and then उसके बाद नीचे आपको गैलरी में save कर सकते हैं या फिर डिरेक्टली इसे अपने social media accounts पर share कर सकते हैं next step इस list में story bone जो की एक Google का app है इससे आपकी help से आप अपनी videos को एक story में create कर सकते हैं इससे आपका interface भी बिल्कुल simple है जिस्ट आपको इसमें एक video load करनी है and then यह automatically video को process करेगा and then आपको कुछ clips के साथ इसकी एक story create करके show करेगा तो जैसे ही अगर आप swipe down करेंगे तो यहाँ पर आपको different different templates या फिर आप कहा सकते है different different presets मिल जाएंगे तो जो भी आपको story पसंद आए तो आप उस पर एक बार tap करें और यहाँ पर के वास option आजाएगा load video save या फिर share करनेगा तो आप swipe down करकर different different story modes को check कर सकते हैं तो यह भी Google की तरफ से काफी अच्छा app है क्यूंकि इसकी help से आप अपनी किसी भी वीडियो को एक story में convert कर सकते हैं तो जिससे कि आप अपनी life के moments को एक story के अंदर save कर सकते हैं next app है selfie simo यह भी Google की तरफ से ही एक latest app है तो अब बात करते हैं कि यह app work कैसे करता है तो जैसे ही अगर आप camera के सामने still pose देंगे तब आपकी एक selfie क्लिक हो जाएगी और जैसे ही अगर आप अपनी body move करके दूसरे still pose में आएगे तब आपकी एक image क्लिक हो जाएगी और यह within a second ही आपकी image क्लिक कर देगा ऐसा नहीं है कि आपको ज्यादा देर के लिए still pose देना पड़ेगा लेकिन इस app से अभी आप सिर्फ black and white images को ही क्लिक कर सकते हैं जैसे जैसे कि आप देख सकते हैं कि यह app lag भी करता है तो अभी यह app fully prepared नहीं है लेकिन अगर आप फिर भी try करना चाते हैं तो इसका link आपको description मिल जाएगा आप इसे try जरूर कर सकते हैं अपनी images क्लिक करने के बाद आपको एक बाद कर सकते हैं तो फिलहाल के लिए अगर आप automatic black and white selfies क्लिक करना चाते हैं तो आप इस app को जरूर use कर सकते हैं next app इस list में है Canva तो आप में से बहुत लग अभी भी मुझसे पूछते रहते हैं कि मैं अपनी thumbnails को क्रैसे create करता हूं तो मैंने उस पर एक video बनाया था कि मैं Canva.com की help से अपने सारे thumbnails को create करता हूं लेकिन उस time पर Canva का app सिर्फ iOS devices पर available था लेकिन अभी app Android पर भी available है तो अब बात करते हैं कि आप इस app की help से क्या कुछ कर सकते हैं तो अगर आप Instagram post create करना चाते हैं Facebook wall create करना चाते हैं YouTube का banner create करना चाते हैं YouTube के thumbnail create करना चाते हैं किसी presentation को create करना चाते हैं और या फिर कोई poster create करना चाते हैं तो ऐसी किसी भी template को अगर आप create करना चाते हैं तो उन सभी के options आपको Canva app में मिल जाएंगे इसके अंदर आपको कुछ stock templates भी मिल जाते हैं जिनको आप select कर ले and then just आपको उसका text change करना होगा और आपका poster या फिर जो भी आप create करना चाते हैं वो create हो जाएगा तो इसमें आप अपने Gmail account से sign up कर सकते हैं और नीचे आपको सिर्फ दो option मिलेंगे एक तो create design का और एक your design का तो आप जैसे कि मैं your design में जाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरे सारे thumbnails यहीं से बने हुए तो इस type के अगर आप thumbnails create करना चाते हैं तो आप बहुत ही easily canva से कर सकते हैं and अगर आप create design पर जाएंगे तो यहाँ पर just आपको एक template select करनी है and simply आप किसी की template को select करें और उसका text change करना है तो आप text change कर सकते हैं या फिर यहाँ पर आपके पास एक addition का symbol दिख रहा है आपको उस पर tap करना है तो इसके बाद आपको 4 option मिल जाएंगे text add करने को, image add करने को, graphic add करने को या फिर अगर आप किसी template को add करना चाते है तो वो भी यहीं से कर सकते है और जैसे ही आप इन में से किसी भी option को select करेंगे तो यहाँ पर आपके पास search template का option आ जाएगा तो इसकी help से आप easily किसी भी template को search कर सकते है next step है smart lens इससे app की help से आप किसी भी image से text को copy कर सकते है तो जैसे कि अगर आपनी किसी दुकान के बाहर poster देखा और उसका number copy करना चाते है तो आपको उसको type करना पड़ेगा तो अगर आप मेरी तरह ही lazy है और आप उस number को type नहीं करना चाते तो आप smart lens अप की help से और directly single tap से ही आप उस number को copy कर सकते है simple और या फिर अगर आप किसी भी page में से text copy करना चाते है तो जस्ट आपको उसकी एक image select करनी है और आपका सारा text यहां पर highlight हो जाएगा तो जिस भी text को आप copy करना चाते है जस्ट आप उस पे tap करें और या फिर आप drag करके सारे text को select कर सकते है and then just आपको इस arrow पे tap करना है और आपका सारा text इस image से extract हो जाएगा उसके बाद आप इसे copy कर सकते है इस text को translate भी कर सकते है और अगर आप इस text की एक PDF file create करना चाते है तो आप वो भी कर सकते है और अगर आप इस shutter button को press and hold करेंगे तो automatic mode start हो जाएगा तो आप जो भी word आपके camera के सामने आएगा वो सभी highlight होना start हो जाएगा और आप उसे easily copy कर सकते है तो ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ image ही क्लिक करना है आप automatic mode को भी use कर सकते है next app इस list में drawers जैसे ही आप इस app को enable कर देंगे तो आपको आपकी screen के side पर bars show होंगे तो जैसे ही आप उन्हें left side को swipe करेंगे तो यहाँ पर आप अपने apps को add कर सकते हैं तो यहाँ पर कुछ settings दी गई है कि आप अपनी screen पर कितने bars चाहते हैं आप maximum 5 bars ही add कर सकते हैं और एक bar के अंदर आप maximum 5 apps ही add कर सकते हैं तो आप जैसे कि देख सकते हैं कि मेरी screen पर 5 bars या फिर आप कह सकते हैं triggers show हो रहे हैं तो जैसे ही मैं उन्हें left side को swipe करता हूं तो यहाँ पर मुझे कुछ apps show हो जाते हैं तो आपको यहाँ पर apps को add करना पड़ेगा और अगर आप इन apps को change करना चाते हैं तो जस्ट आपको उस app को press and hold करना है और आपके पास दूसरे apps की option आ जाएगी और जो भी app अभी यहाँ पर आप select करेंगे वो वहाँ से replace हो जाएगा तो इस तरीके से आप यहाँ पर apps को add कर सकते हैं और इस app की help से आप अपने apps को easily open कर सकते हैं next app है what the phone तो कभी कभी होता है कि हमें कोई phone बहुत पसंद आयाता है और हमें वो मिल ही नहीं पाता कि कौन सा phone है उन सब phones को search करने के लिए आप what the phone app को use कर सकते हैं जस्ट आपको उस phone की image क्लिक करनी है image क्लिक वाला option यार इसमें काम ही नहीं करता बार बार clear data करना पड़ता है फिर जाके image क्लिक होती है लेकिन इसमें एक और option भी है कि आप अपनी gallery से images को select कर सकते हैं तो अभी के लिए better यही होगा कि आप एक image क्लिक कर लें उस phone की and then gallery में से उस file को select कर लें यह processing करने के बाद automatically आपके text को highlight कर देगा तो जो भी phone आपको search करना है आप उसको select कर लें and then ok कर दें और यह web पर search करके बता देगा कि आप concept fonts को find कर रहे है and अगर यह exact fonts नहीं find कर पाता तो यह आपको नीचे recommendation देदेगा similar fonts की तो आप उस type के similar fonts को भी use कर सकते हैं तो last app इस list में typing test और typing challenge तो जैसे कि हम सभी लोग अपने devices पर typing तो करते ही रहते हैं तो इस app से आप अपने typing speed को check out कर सकते हैं और अपने friend के साथ compete कर सकते हैं तो इस app के अंदर आपके पर दो ही option आते हैं एक practice का और एक start typing का तो आप start typing चूज़ करके आपको सामने एक text show होगा आपको just true से type कर देना है और top right corner पर आपका time चलता रहेगा और 30 seconds का यह time होता है और जैसे ही time खतम हो जाएगा तब आपको आपका score show कर दिया जाएगा और आप देख सकती कि मेरा typing score इतना है मुझे पता है यह slow है लेकिन मैं फिर भी जाना चाहूँगा कि आप लोगों का typing score कितना है तो आप अपना score comment section में comment कर सकते हैं तो चलो शूरू हो जाओ तो बैस यहर आज के लिए इतना है अगर आपको यह वीडियो पसंद नहीं तो टैक से इर चनल को सब्सक्राइब करें शेर करें इस वीडियो को लाइक जरूर करें इस वीडियो को एंड थैंक्स पर वाचिंग आइस